गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज है 25 अप्रैल। हम देखेंगे इससे रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर को। इसी के अंतर्गत हमारा पहला प्रश्न है कि प्रधानमंत्री मोदी ने राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो कि 24 अप्रैल को मनाया गया था, इसके बारे में डिटेल कल के वीडियो में बताया गया था। के अवसर पर मोबाइल ऐप और एक पोर्टल का लॉन्च किया गया। देख सकते हैं यहाँ पर एक पोर्टल है और एक मोबाइल ऐप। तो यह कौन सा है, इसी का नाम पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे इसे देखिए, बता दे दिखा देता हूँ यह कौन सा है। तो देखिए ई ग्राम स्वराज। इसके अंतर्गत ग्राम पंचायतों को अपनी विकास योजनाएं बनाने और लागू करने में सहायता मिलेगी। ये एक प्रकार से ग्राम पंचायतों को संपूर्ण डिजिटलीकरण की तरफ एक बड़ा कदम है। इससे ग्राम पंचायतों के सभी विवरण, जितने भी सरपंच है, ग्राम पंचायत से रिलेटेड जितने मुखिया हैं, योजनाएं हैं, उस ग्राम पंचायत में कितने तरह की योजनाएं हैं, उनका कितना आय है, कितना व्यय है, सारा का आपको ब्यौरा एक जगह मिल जाएगा इस पोर्टल पर या इस मोबाइल ऐप पर। आप चाहें तो इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो इसका नाम आप याद रखिएगा ई ग्राम स्वराज। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे कहा गया है कि विश्व बैंक ने किस राज्य में अखिल भारतीय प्रबंधन संघ के साथ मिलकर आपात स्थिति में अनुबंध प्रबंधन विषय पर ऑनलाइन कार्यशाला आयोजन किया है। तो यह किसके साथ किया है विश्व बैंक ने? यहाँ पे आप देख सकते हैं मैप में यह कौन है, तो जम्मू कश्मीर है। तो जम्मू कश्मीर के साथ ऐसा विश्व बैंक ने किया है। चलिए जम्मू कश्मीर के थोड़ा मैप को डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि जम्मू कश्मीर की राजधानी कहाँ है, तो इसकी राजधानी श्रीनगर है। हालांकि इसकी एक अन्य राजधानी जम्मू भी है, जो दोनों क्रम रूप से चेंज होते रहते हैं। गर्मियों के दिन में श्रीनगर इसकी राजधानी रहती है और फिर बाद में कुछ महीनों के लिए जम्मू कश्मीर इसकी राजधानी हो जाती है। तो ये दोनों बात आपको यहाँ से, सॉरी, जम्मू इसकी राजधानी हो जाती है जम्मू कश्मीर की, श्रीनगर गर्मियों में और फिर बाद में जम्मू। और इसके बारे में आपको जानना है कि इनके यहाँ के उपराज्यपाल जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, क्योंकि जैसा कि बताया गया था जितने भी केंद्र शासित प्रदेश होते हैं वहाँ क्या क्या होता है, तो उपराज्यपाल होते हैं, वहाँ राज्यपाल नहीं होते हैं। तो जो यहाँ के उपराज्यपाल हैं वो चूँकि पहले उपराज्यपाल हैं जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के, इस लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और लद्दाख के बारे में भी पहले बताया गया था, तो इनका नाम याद रखिएगा कौन है, तो गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इनके बारे में आपको याद रखना। इसके बारे में आपको एक बात और याद रखना है, कल भी बताया गया था कि चूँकि यह पहले राज्य था, हाल ही में इसे राज्य पुनर्गठन आयोग के तहत क्या केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया, तो कब बनाया गया, फिर से तिथि को रिवीजन कर लीजिए, इकतीस अक्टूबर 2019 को। तो ये सारे डिटेल जम्मू कश्मीर से आपको पता होनी चाहिए। अगला प्रश्न यहाँ पे कहा गया है कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के इंजीनियरों ने विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन रोगियों के उपचार के लिए एक नया हाई प्रेशर वेंटिलेटर बनाया है। एक हाई प्रेशर वेंटिलेटर बनाया गया है, देख सकते हैं यहाँ पे किसके द्वारा बनाया गया है, तो नासा के द्वारा, यानी कि National Aeronautics and Space Administration, तो ये उसके द्वारा बनाया गया है। तो यही पूछा जा रहा है कि इसकी जो बनाया गया है इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है वाइटल। वाइटल का चलिए देखिए फुल फॉर्म देख लीजिए। यहाँ पे वाइटल का फुल फॉर्म क्या बताया गया, ventilator intervention technology accessible locally. तो ये आपको याद रखना। नासा के बारे में और जानिए कि इसका फॉर्म कब हुआ था, तो 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को, ये तिथि आपको याद रखना, उन्नीस सौ अंठावन को इसको फॉर्म हुआ था। और इसका हेडक्वार्टर कई बार बताया गया अमेरिका के कहाँ है, तो वाशिंगटन डीसी में है। यह जो है यहाँ पे देखिए इस वेंटिलेटर के बारे में बताया जा रहा है कि यह वेंटिलेटर मामूली लक्षणों, जो मामूली लक्षण है, छोटे मोटे लक्षण है कोविड नाइन्टीन के रोगियों को उपचार करने के लिए तैयार किया गया है। अगला है कि सुप्रीम कोर्ट ने किस राज्य के पहले के आदेश को रद्द कर दिया जिसमें अनुसूचित क्षेत्रों को स्कूलों में एस एस टी एस शिक्षकों को सौ प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया था। अर्थात यह सौ प्रतिशत आरक्षण की बात की गई थी, इसीलिए इसे समाप्त कर दिया, क्योंकि जो आरक्षण था पूरा सौ प्रतिशत दे दिया गया था, तो इसी को देखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इसे खत्म कर दिया है। तो यह देख सकते हैं कहाँ का है, मैप में देखिए ये आंध्र प्रदेश, तो इसका आप याद रखिएगा, इसका आंसर क्या होगा, आंध्र प्रदेश। अब चलिए थोड़ा आंध्र प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। पहले देख लीजिए हमेशा की तरह आंध्र प्रदेश की सीमा कहाँ कहाँ से लग रही है उसके बारे में थोड़ा डिटेल देख लेते हैं एक सर्किल के माध्यम से। चूँकि आंध्र प्रदेश से कौन सा अलग हुआ है, तेलंगाना, तो सबसे पहले तेलंगाना से, तेलंगाना कब अलग हुआ आंध्र प्रदेश से, तो यह 2014 में हुआ है, 2 जून 2014, तिथि याद रखनी है कब, तो 2 जून 2014 को। इसके बाद ठीक आइए तो देखिए ये कौन सा है, छत्तीसगढ़ है। छत्तीसगढ़ के बाद अगर आप आगे बढ़ते हैं यहाँ पे तो देखिए ये उड़ीसा है, फिर इसके इधर आइए तो ये बंगाल की खाड़ी है, और फिर इधर आ जाइए तो कौन सा राज्य से इसका सीमा लग रहा है, तमिलनाडु से, और फिर बाद में कर्नाटका से। तो ये देखिए यहाँ पे सारे आपको याद रखना है। इसके अलावा पांडु जो पुडुचेरी है उससे भी इसकी सीमा लगती है। चलिए तो हम इसके बारे में और जानते हैं कि यहाँ के जो मुख्यमंत्री कौन है, तो यहाँ के आपको मुख्यमंत्री का याद रखना है कि कौन है, यहाँ पे देख सकते हैं जगनमोहन रेड्डी, एवं यहाँ के गवर्नर हैं विश्व भूषण हरिचंद्रन, जो क्या है तो यहाँ के गवर्नर हैं। इसके अलावा इसे राज्य का दर्जा कब मिला, तो चूंकि आंध्र प्रदेश पहला राज्य था भाषा के आधार पर इसका पुनर्गठन हुआ था, इसलिए याद रखिएगा कब हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। तो एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को, तो ये तिथि काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है। इसकी जो राजधानी है अभी कहाँ प्रस्तावित है, तो अमरावती, हालांकि अभी हैदरा हैदराबाद जो है तेलंगाना और ये आंध्र प्रदेश दोनों की सम्मिलित राजधानी है। दस वर्षों के लिए एग्रीमेंट किया गया है, फिर बाद में इसका राजधानी अमरावती हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे बढ़ते हैं। तो क्या कहा गया है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोविड नाइन्टीन से ठीक हुए लोगों के लिए प्लाज्मा दान करने का आग्रह किया?
जो प्लाज्मा दान है, जो व्यक्ति ठीक हो गए हैं, अगर प्लाज्मा का डोनेट किया जाता है तो अगले मरीज भी क्या होते हैं, तो उससे जल्दी स्वस्थ हो जाते हैं। तो इस इसके बारे में कौन सा जिक्र किए हैं, तो जो दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं केजरीवाल, उन्हीं के द्वारा ऐसा कहा गया है। दिल्ली का लोकेशन कई बार दिखाया गया है तो आप कंफर्म होंगे, जो कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश के सीमा पे है। अगला प्रश्न यहाँ पे कहा गया है कि हाल ही में कोविड नाइन्टीन से लड़ने वाले स्वास्थ्य पे सब पे जितने भी पेशेवर हैं, जितने भी स्वास्थ्य कर्मी हैं, के खिलाफ हिंसा करने वाले व्यक्तियों को दंडित करने के लिए एक अधिनियम को संशोधित करते हुए एक अध्यादेश जारी किया गया अभी हाल ही में। तो पूछा जा रहा है जो यह अध्यादेश में लाया गया है तो कौन सा कानून को, कौन सा अधिनियम को संशोधन करके लाया गया है, तो यह महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ संतानवे। इसके बारे में कल एक डिटेल बताया गया था यहीं पे Individual Study के यूट्यूब चैनल पे, आप चाहें तो वहां जाके देख सकते हैं, यही वो वीडियो है, तो यहाँ जाके देखिएगा, काफ़ी डिटेल यहाँ पे मेरे द्वारा बताने की प्रयास किया गया है इस वीडियो में। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे है कि हाल ही में किस राज्य में serve the seniors initiative helpline सेवा का शुभारंभ किया गया है, तो ऐसा जम्मू कश्मीर में किया गया है। सर्व द सीनियर इनिशिएटिव, अभी देख रहे होंगे लॉकडाउन की स्थिति में जितने भी सीनियर सिटीजन हैं उनको दवा के अलावा अन्य सभी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए यह इनिशिएटिव की शुरुआत किया गया है। जम्मू कश्मीर के बारे में अभी बताया गया। अगला प्रश्न है कि हाँ, किस देश ने डब्ल्यू एच ओ यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को 30 मिलियन अमेरिकी डॉलर अनुदान देने की घोषणा किया है? तो ऐसा चाइना ने कहा है। अभी हाल ही में अमेरिका ने कहा था कि हम इसे जितना भी फंडिंग है इसका रोक देंगे, तो इसके बाद चाइना ने कहा है कि हम 30 मिलियन अमेरिकी डॉलर का अनुदान की घोषणा किया है। तो चलिए हम डब्ल्यू एच ओ के बारे में थोड़ा डिटेल जान लेते हैं। इसका गठन कब हुआ, तो 7 अप्रैल, ये तिथि भी याद आपको रखना है, 7 अप्रैल डब्ल्यू एच ओ डे मनाया जाता है उस दिन, वर्ल्ड, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। तो यहाँ पे कब हुआ था, तो अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस में, ये तिथि भी आपको याद रखनी है। यह किसका एक एजेंसी है, तो यूनाइटेड नेशन का है। यहाँ इसका मुख्यालय आपको याद रखना है, तो कहाँ है, जिनेवा। जिनेवा कहाँ है, स्विट्जरलैंड। तो डब्ल्यू एच ओ का याद रखना है, वाशिंगटन डीसी से कंफ्यूज नहीं होना है, इसका कहाँ है, तो जिनेवा स्विट्जरलैंड। एवं इनके जो हेड हैं उनके बारे में आपको याद रखना है, वो कौन है, टेड्रोस एधेनम, ये कौन है, इनके हेड हैं। इसके अलावा जो डायरेक्टर जनरल देख रहे हैं यहाँ पे कई सारे हैं, तो सभी का नाम नहीं याद रखना है। सौम्या स्वामीनाथन भारतीय मूल के हैं, तो इनका नाम याद रखना है किनका, तो सौम्या स्वामीनाथन का जो क्या है, तो डब्ल्यू एच ओ में डायरेक्टर, डिप्टी डायरेक्टर जनरल है, क्या है, तो डिप्टी डायरेक्टर जनरल है, तो ये आपको याद रखना है।
हाल ही में भारत में किसने लॉकडाउन लर्नर सीरीज की शुभारंभ किया है? यह भारत के जितने भी शिक्षक हैं, स्टूडेंट हैं, टीचर यानी स्टूडेंट, उन्हीं के लिए ऐसा किया गया है। तो किनके द्वारा किया गया है? UNODC। चलिए इसके फुल फॉर्म के बारे में जान लेते हैं, इसका डिटेल जान लेते हैं। इससे पहले ये जानते हैं कि यह जो सीरीज जो है लागू किया गया है, इसका मकसद है कि covid 19 महामारी से गरीब तबके के को जितने भी लोग हैं उनके दिक्कतों को समझ दिक्कतों को समझा जाए और उसको फिर बाद में उसका विकल्प ढूंढा जाए। साथ ही साइबर क्राइम, लिंग भेदभाव, जितने भी जेंडर से रिलेटेड भेदभाव होते हैं, भ्रष्टाचार से निपटने हेतु जागरूकता के लिए ऐसा किया गया है भारत में। तो किसको द्वारा? UNODC के द्वारा। तो चलिए UNODC का देख लेते हैं, इसका मुख्यालय कहाँ है और इसके बारे में डिटेल जानते हैं। तो देखिए UNODC, पहले इसका फुल फॉर्म जानते हैं, यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है। तो क्या है? United Nation Office on Drugs and Crime. यह जो देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, तो इसका हेडक्वार्टर देखिए यही है इसका हेडक्वार्टर। ये कहाँ इसका हेडक्वार्टर? तो ऑस्ट्रिया के वियना में है। तो इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है कहाँ, ऑस्ट्रिया के वियना में। तो ये सारे डिटेल यहाँ से याद रखना। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कहा गया है कि खोंगजोम दिवस, तो खोंगजोम दिवस 23 अप्रैल को मनाया गया था। कहाँ मनाया गया था? तो यह मणिपुर में। तो उसी के बारे में चलिए थोड़ा और डिटेल जानते हैं कि जो खोंगजोम दिवस है यह क्या है। जो 23 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को, ये तिथि भी आपको याद रखनी है कब, तो 23 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को मणिपुर की स्वतंत्रता की लड़ाई के लिए यह लड़ी गई थी। किनके किनके बीच? तो अंग्रेजों और मणिपुर के बीच। चूँकि मणिपुर उस समय अलग साम्राज्य था, अलग था, और बाद में अंग्रेजों ने उसको अपने अधिग्रहण में कर लिया था, भारतीय उपमहाद्वीप में मिला लिया था। तो उसी को लेकर वहाँ के स्वतंत्रता के लिए जो लोग लड़े थे उन्हीं के याद में मनाया जाता है खोंगजोम दिवस। तो आपको याद रखना है खोंगजोम दिवस मणिपुर मनाता है। मणिपुर के बारे में चलिए थोड़ा देख लेते हैं कि इसकी सीमा कहाँ कहाँ से लगती है। ऐसे कई बार बताया गया है, फिर से देख लीजिए, सर्किल के माध्यम से देखते हैं। ऊपर में देखिए मणिपुर के ऊपर में ये कौन सा हो गया, तो ये आपका नागालैंड हो गया। नागालैंड के बगल में आ जाइए यहाँ पे, तो ये कौन सा देश हो गया, म्यांमार हो गया। फिर यहाँ पे आइए तो ये आपको जो दिखाया गया ये क्या हो गया, तो ये मिजोरम हो गया। मिजोरम के ठीक ऊपर में आइए तो असम। तो इतने सारे से इसकी सीमा लग रही है। मणिपुर के मुख्यमंत्री कौन है, तो यहाँ पे देखिए पहले इसके फॉर्मेशन को देख लीजिए कब हुआ था, बाद में इसे जो राज्य का दर्जा मिल गया तो कब, तो उन्नीस सौ बहत्तर में। इसकी राजधानी कहाँ है, तो इम्फाल है। यहाँ पे देख सकते हैं इनके जो गवर्नर हैं नजमा हेपतुल्ला और चीफ मिनिस्टर यहाँ के एन बीरेन सिंह। फिर से गवर्नर कौन है, नजमा हेपतुल्ला, और चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह। अगला प्रश्न यहाँ पे कहा गया कि हाल ही में ब्रेंटर ब्लिट्ज कप 2020 किसने जीता है? तो यह किन्होंने जीता है? तो अलीरेजा फिरोजा, जो कि ईरान के एक खिलाड़ी हैं, फिलहाल फ्रांस में रहते हैं, इन्होंने ही जीता है। ये देख सकते हैं मात्र 16 वर्ष के हैं और इन्होंने विश्व चैंपियन जो है मैग्नस कार्लसन, इनको हरा दिया है। कौन से कप में? तो वे यहाँ पे देख सकते हैं बैंटर ब्लिज कप। तो ये इनका नाम भी आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये कौन से खेल खेलते हैं? तो शतरंज, ये भी याद रखिएगा चेस से। अगला प्रश्न यहाँ पे कहा गया है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने संपर्क दीदी ऐप लॉन्च किया है? तो ऐसा कोविड नाइन्टीन को देखते हुए किया गया है, संपर्क दीदी सहायता हेतु यह लॉन्च किया गया है। तो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो उत्तराखंड की सरकार के द्वारा। चलिए उत्तराखंड के लोकेशन के बारे में देखते हैं, थोड़ा डिटेल देखते हैं एक सर्किल के माध्यम से। चलिए आ जाइए यहाँ पे, ये कौन हो गया? ये हमारा हिमाचल प्रदेश हो गया। हिमाचल प्रदेश के ठीक आप बगल में आइए, अर्थात इसकी सीमा कहाँ से लग रही है? पहले हिमाचल प्रदेश से, हिमाचल प्रदेश से बगल में आइए तो ये कौन हो गया? तिब्बत, जिसे चाइना ने हड़प लिया है। तो अर्थात हम चाइना भी कह सकते हैं कि ये क्या हो गया? चाइना वाला पार्ट हो गया। ये देखिए आपका नेपाल है। ये जो सर्किल किया गया है मेरे ये द्वारा, ये पूरा रेड रेड अभी दिखाया गया है, ये ये क्या है? तो ये नेपाल है। तो इसकी फिर सीमा कहाँ से लग रही है? फिर इसकी सीमा नेपाल से लग रही है। तो देखिए इधर चाइना के बाद नेपाल से लगा, तो दो अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी लग रही है इसका। तो अंतर्राष्ट्रीय सीमा भी आपको ध्यान रखना है। और राज्यों से कहाँ लग रहा है? तो पहला हिमाचल प्रदेश, दूसरा कहाँ से? उत्तर प्रदेश। चूँकि यह उत्तर प्रदेश से ही अलग हुआ है नौ नवंबर 2000 को, तो तिथि भी याद रखना है कब? तो 9 नवंबर 2000 ईस्वी में यह अलग हुआ था। और 15 नवंबर 2000 को कौन अलग हुआ था? तो झारखंड अलग हुआ था बिहार से। तो ये दोनों रिलेट करके याद रखना है कि 9 नवंबर को कौन? तो उत्तराखंड अलग हुआ किससे? तो उत्तर प्रदेश से। तो उत्तर प्रदेश से भी देखिए इसकी सीमा यहाँ पे लग रही है इतनी। और इसके बाद चले आइए आगे, तो देखिए कहाँ से लग रही है इसकी सीमा, तो इन्हीं सभी राज्यों से इसकी सीमा लग रही है। ये सारे डिटेल आपको याद रखना है। तो यहाँ पे आपको यही जानना है कि इसकी सीमा किससे लग रही है कि यहाँ पे कौन है, तो ये हरियाणा है। तो हरियाणा से इसकी सीमा लग रही है कि नहीं, तो इसे आपको जानना है। तो हरियाणा से इसकी सीमा लग रही है, छोटी सी एक सीमा जो कि हरियाणा से लगती है। इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि यहाँ के गवर्नर कौन है, तो बेबी बेबी रानी मौर्य यहाँ के राज्यपाल हैं एवं यहाँ के सीएम हैं जो त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, जो कि बीजेपी से हैं। तो ये सारे रिलेट यहाँ से रिलेट करके याद रखना है। तो चलिए यहीं पे समाप्त करते हैं वीडियो को। धन्यवाद।